हेलो बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है द्रोण स्कूल में। आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि OMR शीट को कैसे भरना है, आपको कोई भी गलती नहीं करनी है। बहुत सारे बच्चों ने मैसेज किया, टेलीग्राम ग्रुप पे मैसेज किया, यूट्यूब का कमेंट सेक्शन तो भर दिया, सर ये बताओ थोड़ी बहुत गलती हम कर जाते हैं OMR शीट भरते टाइम पे क्या इस, अच्छा हाँ, एक और इंपॉर्टेंट सवाल बच्चों का इस बार ये था कि OMR शीट बदली है क्या पिछली बार से? बहुत सारी जगह बच्चे देख रहे हैं कि OMR शीट बदली हुई है, तो बहुत सारे बच्चे मैसेज भी कर रहे हैं कि OMR शीट बदली है कि नहीं बदली है, उसके बारे में भी मैंने छानबीन की, तो उसके बारे में भी बताऊंगा, कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स दूंगा कि कैसे आपको OMR शीट को भरना है बाकायदे, ताकि आपका एग्जाम में गलती ना हो और आपका सिलेक्शन इस, इस बेसिस पे ना रुक जाए कि आपने OMR शीट गलत भर दिया है। क्योंकि बहुत सारे बच्चे साल भर बहुत मेहनत करते हैं, कड़ी मेहनत करते हैं, लेकिन OMR की प्रैक्टिस नहीं होती है, फिर वहां पे गलती कर जाते हैं, कहीं रोल नंबर गलत कर दिया और कहीं गलती से मतलब दो तीन गोले भर दिए या फिर कुछ और गलतियां कर दी। बहुत सारी गलतियां बच्चे करते हैं। क्या गलतियां नहीं करनी है मैं आपको बताने वाला हूं, बहुत सारे अच्छी अच्छी टिप्स देने वाला हूं, तो इस वीडियो के लास्ट तक बने रहना। आपके सारे डाउट्स जो हैं, सारे क्वेरीज इस सिंगल वीडियो में कवर होने वाले हैं, राइट। तो वीडियो में बने रहना लास्ट तक, वीडियो को पूरी देखना, लाइक एंड शेयर जरूर से करना जैसा कि तुम लोग हर बार करते हो। उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि हमारा अर्जुन बैच चल रहा है नवोदय विद्यालय की प्रिपरेशन के लिए द्रोण स्कूल के ऐप पे। तो अगर आप नवोदय विद्यालय की प्रिपरेशन कर रहे हैं क्लास सिक्स के लिए, तो आप द्रोण स्कूल का ऐप डाउनलोड करके अर्जुन बैच में एनरोल कर सकते हैं। फिलहाल अभी की अगर मैं बात करूं तो दो चार दिनों के लिए होली का ऑफर चल रहा है जिसपे थर्टी परसेंट का ऑफ चल रहा है अभी अर्जुन बैच के ऊपर। और इसके साथ ही एक और चीज मैं बताऊं कि ये कोर्स का जो प्राइस हुआ करता था पहले चार हजार हुआ करता था, लेकिन अभी फिलहाल वन थाउजेंड प्राइस कर दिया गया है। इस पे भी अगर आप होली का ऑफर लगाओगे तो ये सात सौ रुपए के आसपास पूरा का पूरा कोर्स आप सभी को मिल जाने वाला है। तो ये कुछ ही दिनों के लिए ऑफर है, तो आप जल्दी से एनरोल इसमें कर सकते हैं अर्जुन बैच के लिए। इसके अलावा हमारा फौजी बैच चल रहा है sainik school की प्रिपरेशन के लिए, जो कि दो हज़ार तेईस का एग्जाम होने वाला है ना, sainik school का entrance exam A I S S E E, तो उसके प्रिपरेशन के लिए ये फौजी बैच हमारा चलाया जा रहा है द्रोण स्कूल के ऐप के अंदर ही। आप ऐप डाउनलोड करना, उसके अंदर मॉक टेस्ट को अब आपको देखने को मिल जाएगा, मॉडल पेपर्स भी हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में mock test, model paper, exam से रिलेटेड सारी चीजें आपको देखने को मिल जाएगी। द्रोण स्कूल का ऐप कैसे डाउनलोड करना है, प्ले स्टोर से, जैसा कि आप हर, हर एक ऐप डाउनलोड करते हो, प्ले स्टोर से डाउनलोड करना द्रोण स्कूल का ऐप। आप देखोगे कि यहाँ पे कुछ स्टोर सेक्शन आपको दिख रहा होगा जहां पे आपको Courses दिख जाएंगे। सभी Courses में डेमो भी दिए गए हैं, तो डेमो आप जाकर के Courses के अंदर देख सकते हैं, जिसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर डेमो वगैरह फ्री कंटेंट है जिसको आप देख सकते हैं। चलो अब बात करते हैं OMR शीट की। देखो OMR शीट में दो पेजेस होते हैं। सबसे पहले तो मुझे OMR शीट दिखाने दो तुम्हें, रुक जाओ। अब ये पेजेस अलग अलग नहीं होते बेटा, जो बच्चे पहले से फेमिलियर होंगे उनको पता होगा, लेकिन कुछ बच्चों को नहीं पता है तो मैं बस दिखा दे रहा हूं आपको। तो ये इस तरह से कुछ OMR शीट होता है, शायद ये तुम्हें बहुत अच्छे से दिख नहीं रहा होगा क्लियरली, तो इसलिए मैं स्क्रीन पे दिखाऊंगा आपको। देखो दो पेजेस होते हैं, एक इधर भी पूरा छपा हुआ होता है और इधर भी पूरा का पूरा छपा हुआ होता है। कैसे भरना है, क्या गलती नहीं करनी है, चलो सीखते हैं ध्यान से। अब अगर मैं तुमको डिटेल में थोड़ा दिखाऊं, OMR शीट इस तरह से होता है, दो अलग अलग पेजेस नहीं होते हैं, यही है कि दोनों साइड्स छपे हुए होते हैं। देखो ये है हमारा OMR शीट। अब तुम देखो यहाँ पे ये हमारा पेज वन है, ये हमारा पूरा का पूरा पेज वन है जिसपे आपको अपना नाम वगैरह लिखना होता है, रोल नंबर, और उसके बाद से आपको क्या लिखना होता है, आपको मतलब इंस्ट्रक्शन दी हुई होती हैं कि दूसरे पेज पे जहां पे आप अपने आंसर्स लिखोगे वहां पे कैसे आपको भरना है, ठीक है। तो ये सारे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए होते हैं, लेकिन आपको मैं डिटेल थोड़ा बताऊंगा। लेकिन सबसे पहला क्वेश्चन यही आपका आ जाता है कि बहुत सारे बच्चों ने आ, पूछा कि भाई क्या इस बार आ, इस बार का जो है OMR शीट बदला है, ये तो पुराना OMR शीट लग रहा है। तो सुनो, मैंने पूरी खोजबीन की, कहीं भी ऑफिशियल ऐसा नहीं दिया गया है कि OMR शीट बदला है, ठीक है। तो उस चक्कर में ना पड़ो, OMR शीट बदला बदला नहीं है, यही OMR शीट है जो पहले से भरा जा रहा है, वही आपको एग्जाम में मिलेगा, ठीक है। बाकी अगर मान लो एग्जाम टाइम पे बदला भी, तो अगर हमें पता रहेगा कि कैसे भरनी है OMR शीट और क्या क्या गलती नहीं करनी है, तो थोड़ा बहुत चेंज रहेगा तो कर ही सकते हो ना। अरे भाई समझदार बच्चे हो तुम, तो थोड़ा बहुत चेंज रहेगा तो कर ही सकते हो। लेकिन फिलहाल OMR शीट नहीं बदला है, यही OMR शीट आपको इसी OMR शीट की प्रैक्टिस करनी है। जब भी आप अपने आंसर्स लिखो तो इसी OMR शीट में प्रैक्टिस करना। So let us start with the first page. ये हमारा पहला पेज है, ठीक है। और जो इंस्ट्रक्शन है वो तो बाकायदा इसी पे लिखे हुए हैं, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें बता दूंगा अच्छे से कि क्या क्या चीजें आपको नहीं करनी है। का, काले या फिर नीले बॉल पॉइंट पेन का उपयोग करना है, ये तो आप सभी को पता ही है, मैंने कई बार आपको बताया ही है। दूसरी चीज है कि गोले को कैसे भरना है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा अभी, ठीक है। और परिवर्तन नहीं करना है, ये सब चीजें तो ठीक है, किसी भी आंसर पे लिख करके उसके बाद चेंज नहीं करना है आपको, और कोई अन्य निशान नहीं लगाना है। ऐसा नहीं है कि भाई ये OMR शीट पे तुम रफिंग वफिंग करने लगो। भाई रफ के लिए जो आपका होता है ना उत्तर, सॉरी प्रश्न जो पुस्तिका होती है उसके लास्ट में मैं दिखाता हूं आपको। जैसे ये मेरे पास एक क्वेश्चन पेपर है, ये मॉडल पेपर वैसे है, क्वेश्चन पेपर मान लो, तो लास्ट में आपको लास्ट में भी एक पूरा का पूरा एक स्पेस दिया हुआ होगा, और यहाँ पे पेज में नीचे भी नीचे भी बहुत सारे स्पेस आपको दिखेंगे। यहाँ पे दिख रहा होगा थोड़ा बहुत आपको स्पेस, ठीक है। तो देखो मैं दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे पेज में भी नीचे स्पेस दिखे रहेगा रफ के लिए। तो रफ के लिए OMR शीट वगैरह यूज नहीं करना है भाई <laughs> होशियारी इतनी नहीं करनी है, है ना। और देखो ठीक है, तो ये सारी चीजें अभी मैं इंस्ट्रक्शन आपको बताता हूँ क्या कैसे करना है आपको। दूसरी चीज ये है कि ये इस पे रफ ऑफ करना तो मना है, मैंने बता ही दिया, कच्चा काम करना मना है, रफ करना, और सामने के गोले में जिस क्वेश्चन का जो आंसर होगा उसी नंबर पे उसका आंसर लिखना है, मैं बता दे रहा हूं एक बार। देखो तो सबसे पहली चीज तो क्या करना है आपको, मान लो कि मैं यही एग्जांपल लेके आपको अच्छे से समझाता हूं। सबसे पहली चीज यहाँ पे आपको रोल नंबर भरना है। रोल नंबर पहले कुछ न्यूमरल मतलब कुछ अल्फा अल्फा न्यूमेरिक में आते थे, जैसे कि पहले के रोल नंबर्स होते थे जैसे जे सत्ताईस बासठ पाँच जीरो इस तरह से होता था। लेकिन अभी के रोल नंबर्स मैंने देखा है फिलहाल तो वो केवल नंबर्स होते हैं। तो आपको अगर अगर नंबर है तो नंबर भरो, नहीं नंबर नंबर के साथ अगर कोई लेटर है तो लेटर भर दो, क्या दिक्कत है, है ना। तो आपको ऐसे रोल नंबर बिल्कुल बाकायदे कहीं बाहर बाहर नहीं भरना है अच्छे से। जैसे कि रोल नंबर अगर आपका वन, थोड़ा मैं मोटा पेन लूँ क्या, चलो भाई ठीक है। मान लो आपका रोल नंबर है 1 2 6 7 8 9 4, तो सिंपल ऐसे भर देना है। अरे भाई इसमें कौन सी रॉकेट साइंस है, बस बाहर नहीं करना है, ऐसा नहीं कि थोड़ा बहुत बाहर भर कर दो, अरे थोड़ा बहुत चलेगा, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। जो मेन है ना वो आपको जो ला जो सेकंड वाले पेज में भरना है वो मेन है, वो बहुत अच्छे से भरना है, इसकी कोई ज़्यादा चिंता नहीं करनी है। कई बार बच्चे क्या करते हैं कि एकदम हड़बड़ी में रहते हैं, एकदम प्रेशर में रहते हैं कि अरे यार कुछ गड़बड़ हो गया, एकदम हाथ पैर कांपता है, कुछ गड़बड़ हो गया तो सारा बर्बाद हो जाएगा, सब एग्जाम बर्बाद हो जाएगा। तो इतने प्रेशर वेशर में नहीं रहना है, पहली बात तो समझो आपको, सिंपल ये पेपर है, सिंपल आपको भरना है। यहाँ पे देखो name of the candidate capital letter में अपना नाम लिखना है। अगर तुम्हारा नाम राजू है तो R A J U capital letter में, मतलब बड़े अक्षरों में लिखना है, ठीक है। दूसरी बात देखो यहाँ पे पिता का नाम, पापा का नाम, पापा ना, पा, पापा का नाम अगर विराट है तो V I R A T, यहाँ पे पिता का नाम बड़े अक्षरों में लिख लेना है। विराट सिंह है तो S I N G H लिख लो। लेकिन यहाँ पे एक चीज बच्चे गलती करते हैं, क्योंकि हमें सिखाया जाता है ना शुरू से कि श्री बोलो, मिस्टर लगाओ, तो यहाँ पे मिस्टर उस्टर नहीं लगाना है, ठीक है। पापा का नाम सिंपल लिखना, पापा नाराज नहीं होंगे तुम्हारे, पापा नहीं जाएंगे देखने। तो यहाँ पे पापा का नाम सिंपल वैसे ही लिख देना है, ज्यादा इसमें छेड़खानी नहीं करनी है, ये चीज। दूसरा जो चीज है, जैसे उसके नीचे का ही जो चीज है उसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, बस इंस्ट्रक्शन यहाँ पे दिया हुआ है कि दूसरे पेज को कैसे भरना है। जैसे अगर मैं इसको दिखाऊं तो देखो यहाँ पे तो आपने रोल नंबर वगैरह भर दिया सब कुछ, अब नीचे यहाँ पे बस आपको निर्देश दिया हुआ है कि कैसे भरना है, इसमें नीचे ये निर्देश दिया हुआ है, तो इससे आपको कोई मतलब नहीं है, बिल्कुल कोई मतलब नहीं है इससे, ठीक है, इससे कोई मतलब नहीं है, इसको आप छोड़ सकते हो। अब देखो, अब मैं बता रहा हूं एक चीज, पहली चीज तो अब जब इसको दूसरे पेज पे आप पलटोगे, ये देखो ये दूसरा पेज जब आएगा आपका, ये दूसरा पेज है, पहला पेज तो खत्म हो गया, ये दूसरा पेज है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, इस पे गलती नहीं करनी है, क्योंकि जो OMR शीट्स होती है ना वो मशीन से चेक होती है, धड़ाधड़ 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 चेक होती जाती है। अरे इतने 25-30 लाख लोग लोग, लोग जो है फॉर्म भरते हैं, तो आदमी कहाँ तक चेक करते बैठेगा, तो ये मशीन से चेक होती है, इसलिए आपको इस पर गलती नहीं करना है। ये गलती कर दी तो समझ लो सब गया, फिर सब सब गुड़ गोबर हो गया, तो इस पर गलती नहीं करनी है। मैं बता रहा हूँ कि क्या क्या सावधानी आपको बरतनी है इसमें। देखो पहली बात तो देखो इसमें ये चीज 15 मिनट पहले आपको मिल जाएगा, OMR शीट वगैरह 15 मिनट पहले आपको भरने के लिए मिल जाएगा। तो 15 मिनट पहले ये सारी चीजें आपको बिल्कुल बाकायदे से भरनी है। दो सेक्शंस हैं यहाँ पे, देखना यहाँ पे, यहाँ पे बेटा दो सेक्शंस हैं, रुक जाओ मैं खोल के इसमें दिखाता हूं अच्छे से। हाँ देखो यहाँ पे दो सेक्शन है, ये पूरा एक सेक्शन है और ये पूरा एक सेक्शन है। तो एक चीज यहां पे आप ध्यान दो, यहां पे लिखा हुआ है to be filled by invigilator, मतलब जो परीक्षक होगा ना एग्जाम हॉल में, जो आपका मास्टर होगा, टीचर होगा, मतलब जो निरीक्षक होगा, उसके द्वारा ये चीजें भरी जाएंगी, तो इसकी आपकी आपको चिंता नहीं करनी है, ठीक है। ये देखो कभी भी ऐसा नहीं होता है कि स्टूडेंट भरते हैं, नहीं, क्योंकि बच्चों पे भरोसा नहीं रहता है मास्टर्स को, तो क्या करते हैं वो लोग ये खुद ही भरते हैं कि भाई बच्चे अगर कुछ गलती यहाँ कर भी दिए तो इससे जैसे मशीन से मान लो चेक हो रहा है, अब तुमने यहाँ पे कुछ गलती कर दी है तो मशीन तो रिजेक्ट कर देगा, लेकिन यहाँ पे अब भाई दोनों थोड़ी ना गलत भरेंगे, या तो टीचर गलत भरेगा या तो बच्चा गलत भरेगा। ऐसा बहुत ही कम होगा रेयर केस में कि दोनों पी करके आया हो, दोनों ने गलत भर दिया, तो ऐसा नहीं होता है, है ना। तो अगर कुछ भी इसमें मिसमैच होता है तो मशीन तुरंत रिजेक्ट कर देगा, और रिजेक्ट कर देगा तो उसको मैन्युअली जांच किया जाएगा, भाई ये सही है कि नहीं सही है, रोल नंबर मिलाया जाएगा। तो इसीलिए आपको क्या करना है, इस पे छेड़खानी इसके साथ नहीं करनी है बेटा, ध्यान रखना, इसके साथ कुछ भी आपको नहीं भरना है, कुछ भी छेड़खानी नहीं करनी है, ठीक है। अब देखो इसमें कैसे भरना है, बहुत सारे बच्चे गलती यहाँ पे करते हैं। यहाँ पे क्या क्या चीजें भरती हैं, भरनी है आपको, दो चीजें यहाँ पे भरनी है। देखो एक तो आपको रोल नंबर अनुक्रमांक भरना है, है ना, आपके द्वारा यही भरना है, और दूसरा आपको टेस्ट बुकलेट नंबर भरना है। अब ये क्या चीज है, रोल नंबर तो आपको पता है, आपके एडमिट कार्ड में मिल जाएगा, लेकिन टेस्ट बुकलेट नंबर क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। देखो टेस्ट बुकलेट नंबर, एक मिनट एक मिनट रुकना रुकना, हाँ ठीक है। टेस्ट बुकलेट नंबर कुछ ऐसा होता है, जैसे ये आपका मान लो टेस्ट पेपर है, ठीक है, तो यहां पे ऊपर एक परीक्षण पुस्तिका क्रमांक या फिर टेस्ट बुकलेट नंबर इस तरह से लिखा हुआ होगा, यहाँ पे शायद नहीं दिख रहा होगा लेकिन यहाँ पे इस तरह से लिखा हुआ होगा, ठीक है। तो वो वो जो आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा उसका एक नंबर होगा, उसकी एक आइडेंटिटी होगी, ताकि उसको ताकि उसमें कोई छेड़खानी ना हो। तो उसकी एक आइडेंटिटी, उसका एक नंबर होगा जिस नंबर को आपको इसमें लिखना है। जैसे अगर मान लो वहां पे नंबर लिखा हुआ है, ये आपको पहले से नहीं पता रहेगा, रोल नंबर तो भाई पहले से पता है, लेकिन ये चीज कब पता चलेगी, जब आप एग्जाम में जाओगे तब पता चलेगी। लेकिन उसके पहले एक चीज ध्यान देना कि हर एक प्रश्न पत्र का, हर एक क्वेश्चन पेपर का एक कोड होता है, A B C D E F G H इस तरह से, और वो कोड यहाँ पे लिखा हुआ होता है, यहाँ पे कोने में वो कोड लिखा हुआ होता है, ठीक है। तो उस कोड को मिलाना है कि भाई वो जो कोड है ना, वो जो कोड है वो OMR शीट पे भी यहाँ पे एक चीज, एक जगह एक कोड दिया हुआ रहेगा, वो कोड और ये कोड मैच करना चाहिए। जैसे अगर उस पे ए लिखा है तो इस पे, this is the most important point, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना। सुनो, वो जो कोड है और ये वाला कोड है, ये दोनों मैच करना चाहिए। अगर नहीं मैच कर रहा है तो तुम कितना भी अच्छा कर जाओ, कितना भी बढ़िया कर जाओ, फिर सब खत्म ही होने वाला है, ठीक है। तो अगर ये मैच नहीं कर रहा तो अपने टीचर से बोलना भाई, उसमें जो रूम में जो अपने आपके कक्ष में जो शिक्षक रहेंगे ना, उनसे बोलना कि सर ये चेंज कर दीजिए, मैच नहीं कर रहा। ये सबसे पहले तो यही मिलाना, जब भी आप OMR शीट खोलोगे, क्वेश्चन पेपर खोलोगे, तो सबसे पहले आप यही मिलाना, ठीक है, उसके बाद ही कोई काम करना, नहीं तो फिर आप ये भरते रहे, ये भरते रहे और फिर पता चले लास्ट में ये मिल ही नहीं रहा है, फिर आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है, ये मिलाना है, ठीक। चलो अभी यहां पे मैं बता दे रहा हूं भाई कि अनुक्रमांक आपको पता रहेगा, ये बुकलेट नंबर आपको जब क्वेश्चन पेपर मिलेगा तब पता चलेगा। तो मान लो कि बुकलेट नंबर one two three four five six है, one two three four five six और सेवन है, मान लो इस तरह से ये बुकलेट नंबर है। तो बुकलेट नंबर भरने के लिए बहुत सारे बच्चे गलती ये करते हैं कि जैसे ये वन है ना, ये वन है तो सबसे पहले वन को काला करने लगते हैं, फिर ये दो है तो दो को काला करने, बिना इसको भरे बिना इसको भरे ये काला करने लगते हैं, इस तरह से गोला भरने लगते हैं। अब यहां पे दिक्कत क्या हो जाती है कि मान लो ये भर ऐसे कर दिया, ठीक है, अब इसी के नीचे एक के बाद दो आया, दो के बाद मान लो तीन है तो तीन को इसी के नीचे भर देते हैं।
तो एक एक लाइन में ध्यान से देखना, एक लाइन में दो गोले नहीं भरे जाएंगे, एक लाइन में सिर्फ और सिर्फ एक गोला भरा जाएगा। कितना? एक गोला। एक लाइन में सिर्फ एक गोला भरा जाएगा। देखो ये सीधी एक लाइन में ना ऐसे अलग अलग लाइन आपको दिख रही होगी, तो ये एक लाइन में सिर्फ एक गोला भरा जाएगा। जैसे यहां पे अगर एक है तो एक के नीचे एक भर दिया, यहां पे मान लो क्या है, मान लो कि कुछ भी, मान लो चार है यहाँ पे, तो चार के नीचे अब चार भरोगे तुम यहाँ पे कि चार कहाँ लिखा हुआ है। यहाँ पे अगर मान लो छह है तो छह के नीचे ये छह भरोगे। फिर मान लो यहाँ पे अगर जीरो है तो जीरो। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि पहले वो अंक में तुम लिखो उसके बाद गोले भरना, क्योंकि जब लिखे रहोगे तो दिखेगा कि भाई इसके नीचे ये भरना है इसको, ठीक है। तो पहले इसको मत भरना। दूसरी टिप याद रखना कि पहले इसको आपको नहीं भरना है, पहले अंक जो है आपको भर लेना है। सात छह पांच मान लो है तो सात को यहां पे लिखो, फिर छह के नीचे यहां पे छह लिखो भरो, और पांच के नीचे ये पांच भरो। इस तरह से आपको भर देना है। इतनी बात क्लियर है? बोलो, इतनी बात क्लियर है? और थोड़ा मैं जूम करके आपको दिखा देता हूं कि ये शायद अगर नहीं दिख रहा होगा तो मैं दिखा दे रहा हूं कि इसमें ना ये लिखा हुआ रहता है। यहां देखो, यहां देखो, ये इसमें, ये इसके नीचे पूरा लिखा हुआ है। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, आ, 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 हाँ अब ठीक है जी, हाँ अब ठीक है। तो इसके नीचे आप देखो लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है जी? थोड़ा ऐसे मैं मिटा देता हूँ, रुक जाओ, ओहो रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, ये कैसे काम कर रहा है भाई बोर्ड, हम्म मास्टर को धोखा देखा देता है बोर्ड। अब देखो अब अच्छे से दिख रहा है। तो यहाँ पे मान लो one two three four nine seven six मान लो है, तो सिक्स के नीचे यहाँ पे देखो छह लिखा हुआ है, तो छह को पूरा रंग दो, खत्म कर दो, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये भरना है। दूसरा रोल नंबर तो आपको पता ही है, तो रोल नंबर पहले यहां पे लिख लो six seven nine six two four three. तो रोल नंबर के नीचे भी आपको इस तरह से भर देना है। सिक्स के नीचे सिक्स को भरना है, सेवन के नीचे सेवन को भरना है। तो ये बहुत ईजी सा प्रोसेस है, बाकी क्या ही मैं तुम्हें पकाऊं, है ना, ये बहुत ईजी सा प्रोसेस है। बस टिप ये याद रखना कि आपको यहां पे जो चीजें भरनी है ना पहले लिख लेना यहाँ पे, उसके बाद ही ये भरना स्टार्ट करना, नहीं तो गलती होने के बहुत ज्यादा चांसेस रहते हैं बेटा, ठीक है। चलो अब आगे अपन देखते हैं, रुक जाओ थोड़ा आप छोटा कर लेते हैं, देखते हैं कि और क्या क्या कंटेंट है इस पे, ठीक है। हाँ जी ये हो गया अपना। अब देखो अब आई भाई आंसर भरने की बारी। आंसर भरने की बारी, ये सब चीजों से तुम्हें मतलब नहीं है, नंबर उम्बर में कंफ्यूज मत होना, ये सब चीजों से तुम्हें मतलब नहीं है। आंसर को कैसे भरना है मैं आपको दिखाता हूं, देखो सुनना बात ध्यान से। देखो पहली बात तो यह है कि कुछ कुछ क्वेश्चंस में कभी कभी होता है ना कि एक से ज्यादा आंसर आपको सही लगते हैं लेकिन होता नहीं है, लगता है लेकिन होता नहीं है। देखो मैं बता रहा हूं, ऐसे क्वेश्चंस का एक एग्जांपल देता हूं मैं। जैसे जैसे कि मान लो एक क्वेश्चन है कि आ, एक बटे दो का इक्विवेलेंट फ्रैक्शन फाइंड करो, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन या फिर समतुल्य भिन्न, समतुल्य भिन्न फाइंड करो, इस तरह का क्वेश्चन मान लो आ गया। ऑप्शन नंबर ए में है तुम्हारा दो बटे चार, ऑप्शन नंबर बी में है तुम्हारा कितना है मान लो कि तीन बटे छः, ऑप्शन नंबर सी में है आपका पचास बटे सौ, और ऑप्शन नंबर डी में है मान लो आपका all of the above, all of the above यानी कि उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे देखो, अब अगर आप समतुल्य भिन्न आपको पता होगा तो आपको पता है भाई कि एक बटे दो के बराबर दो बटे चार भी है, तो जैसे दो एक करने दो, दो दूनी चार, एक बटे दो आ गया, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे तो यही मार देंगे ऑप्शन नंबर ए, लेकिन फिर किसी को भाई, किसी को सद्बुद्धि आ गई, वो कहेगा कि नहीं मास्टर ये तो तीन बटे छह भी है, तीन एक करने तीन, तीन दूना छह, ये भी एक बटे दो है। फिर उसने देखा कि भाई अगला भी तो ऐसा ही लग रहा है, पचास एक करने पचास, पचास दूनी सौ, ये भी एक बटे दो के बराबर है, तो ये तीनों एक बटे दो के बराबर है। तो बहुत सारे बच्चे ऐसा कर देते हैं ना कि मान लो तीनों ऑप्शन सही हो रहा है तो यहाँ पे वो तीनों गोले भर देते हैं और बड़े खुशी खुशी घर चले आते हैं। बेटा सुनो मैं बताता हूं आपको, ये तीनों गोले भर दिया ना तो खुशी खुशी घर आ ही जाओगे तुम हमेशा के लिए, फिर नवोदय नहीं जा पाओगे। कैसे? ये तीनों गोले नहीं भरना है आपको, क्योंकि इसमें लास्ट में भी option all of the above दिया है ना भाई, तो डी ऑप्शन होगा, क्योंकि ये इसका मतलब है कि ये चारों सही हैं, all of the above D option पे आपको ट्रिक करना है। तो यहाँ पे आपको बात समझनी होगी कि आपको ना डी ऑप्शन ही यहाँ पे भरना पड़ेगा, लास्ट में D option, A B C तीनों को नहीं भरना है, ठीक है ना। तो एक से ज्यादा गोले एक क्वेश्चन के अंदर आपको नहीं भरने हैं, बाकी ज्यादा से ज्यादा आपको एक ही गोला इसमें भरना है। बात समझ में आ रही है? एक गोला ज्यादा से ज्यादा भाई, एक गोले से ज्यादा गोला आपको नहीं भरना है, नहीं तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। दूसरी चीज ये है कि बहुत सारे बच्चों मैंने मैंने देखा है कि बहुत सारे बच्चे ये सोचते हैं कोई ब्लेड वगैरह कुछ लेकर के जाते हैं कि कुछ गलत हुआ तो उसको सुधार लेंगे, ऐसा मत करना। देखो मैं तो कहूंगा क्वेश्चन तो गलत मत करना, मैं स्ट्रेटजी आपको मैंने बता रखी है कि कैसे आप एग्जाम हॉल में कैसे प्रश्न पत्र को हल करें, कैसे स्ट्रेटजी आपकी होनी चाहिए, किस मेथड को आपको अपनाना चाहिए, उस मेथड से आप काफी सारी अपनी गलतियां रिड्यूस कर सकते हो, चांसेस रिड्यूस कर सकते हो गलतियों के। लेकिन फिर भी अगर कोई गलती हो जाती है, एक आध क्वेश्चन अगर हो गया मान लो, तो आपको उसको खुरचना उरचना नहीं है, वरना OMR शीट फट गया तो फिर सब गया। तो ये चीज मत करना। दूसरी चीज, गोले को ये पूरा का पूरा भरना है, ये सारी चीजें तुम्हें पता ही है बिल्कुल। ऐसा ऐसा मत करना कि एकदम बाहर ये चला जाए, ऐसा भी मत करना कि ये आधा ही भरा रहे, और कुछ भी ऐसा टिक वगैरह नहीं लगाना, ऐसा टिक लगा दिया फिर क्रॉस कर दिया, इस तरह की चीजें नहीं करनी है। सिंपल इसको पूरा का पूरा ऐसा भरना है एकदम गोल, ठीक है। अच्छा, बहुत सारे बच्चों का ये भी क्वेरीज रहता है कि सर पेन कौन सा यूज करें। अरे भैया पुराना जमाना गया जिसमें हम लोग स्याही से लिखते थे ऐसे डुबो डुबो के, आ, कलम दवात वाला जमाना। अभी बढ़िया पेन्स आ गए हैं यार मार्केट में, बहुत सारे पेन्स है, कोई दस रुपए वाली पेन ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, चला के देख लेना। बस ये रहे कि वो पेन जो है थोड़ा पुराना हो जाए, थोड़ा घिसा हुआ है, एकदम नया नया लेके जाओगे तो देखते हो चलता ही नहीं है वो, है ना। तो वो थोड़ी उस उस चीज़ की ध्यान रखना, उस चीज़ का ध्यान रखना। बाकी कुछ ऐसा कुछ खास नहीं है, पेन आप कोई सा भी यूज कर सकते हो। वो जेल पेन नहीं होना चाहिए, बॉल पेन होना चाहिए, ध्यान रखना। वो क्या होना चाहिए, बॉल पेन, जेल पेन वो नहीं होनी चाहिए, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। अब अब ठीक है जी, ये पेपर हमने देख लिया। अब लास्ट में उसके नीचे आप देखोगे तो यहाँ पे इन्विजिलेटर अपने जो सेंटर का वो स्टैंप वगैरह मोहर वगैरह लगाएगा, आपको उससे मतलब नहीं है, इससे इस खाने से आपको मतलब नहीं है, आपको मतलब है इस खाने से। देखो मैं बताता हूं, यहाँ पे signature of the candidate in running hand, signature of the invigilator. यहाँ पे आपको कोई मतलब नहीं है आपसे, यहाँ पे भी आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे आपको अपना साइन करना है अच्छे से। और रनिंग हैंड का मतलब देखो, ऐसा नहीं बहुत सारे बच्चे डरते हैं, डरना नहीं है सबसे पहली बात तो। रनिंग हैंड का मतलब यही है कि आप कुल मिला के ऐसे कैपिटल लेटर में धीरे धीरे ना लिखो, जैसे आप नॉर्मल अपना नाम लिखते हो ना, नॉर्मल। सिग्नेचर का मतलब ये भी नहीं होता, जैसे कि मान लो आपका नाम अर्जुन है, मान लो आपका नाम अर्जुन है, तो सिग्नेचर का मतलब ये भी नहीं होता कि भाई कुछ ऐसा आड़ा टेढ़ा ऐसा होना चाहिए, नहीं, ऐसा नहीं होता भाई। सिग्नेचर का मतलब ऐसा नहीं होता। सिग्नेचर का मतलब यह है कि आपका नाम अर्जुन है ना, तो जैसे आप लिखते हो भाई अर्जुन, सीधा आप अर्जुन जैसा आप लिखते हो ऐसा लिख देना, सिंपल है। ऐसे नॉर्मल नॉर्मल जैसे आप कॉपी पेन में लिखते हो ना, कॉपी किताब में, ऐसे ही लिख देना, कोई ऐसे इसमें बड़ी बात नहीं है। और इसमें डरने वाली बात नहीं है कि जो देखो पहला लेटर जो है छोटा हो गया, पहला लेटर बड़ा हो गया, इस तरह की कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और आ, बहुत सारे बच्चे ऐसे करने लगते हैं कि भाई अपना सिग्नेचर वगैरह बनाने लगते हैं कि मैं कैसा ऐसा ऐसा सिग्नेचर करूं क्या कुछ, तो ये सब मत करना, ये सब करने की जरूरत नहीं है तुम्हें, इससे बस डरना नहीं है, बस सिंपल ऐसे सिग्नेचर कर देना। अब तुम लोग इतने छोटे बच्चे हो लेकिन होशियार बहुत हो, लेकिन फिर भी समझाने की जरूरत तो पड़ती है, क्योंकि पता नहीं ना तुम लोग इधर उधर भटकते बहुत हो, और भटकते बहुत हो तो रॉन्ग इन्फॉर्मेशन बहुत सारी चीजें पता नहीं कहाँ कहाँ से पता कर लेते हो, उसके बाद तुम लोग को लगता है कि भाई अब तो गए हम, बहुत परेशान हो जाते हो चीज़ों को लेकर के। तो इसीलिए मैंने बताया, देखो कुछ ही चीज़ें हैं जिन चीज़ों का आपको ध्यान में रखना है, बहुत ज़्यादा चीज़ें इसमें है नहीं, बहुत ज़्यादा काम की चीज़ें हैं नहीं, जो छोटे छोटे पॉइंट्स हैं हमने आपको बता ही दिया। ये पहला पेज होगा आपका, ये दूसरा पेज होगा। पहले पेज पे देखो सिर्फ और सिर्फ ये चीज़ें आपको रोल नंबर लिखना है, अपना नाम और पिता का नाम, बाकी आपको कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। दूसरे पेज पे आपको अपना रोल नंबर और प्रश्न पुस्तिका कोड लिखना है, ठीक। और उसके बाद आपको देखना है कि वो कोड जो है मैच कर रहा है कि नहीं, ये तीसरा पॉइंट हो गया। कैसे आपको गोले भरना है ये मैंने आपको बता ही दिया, बाकी कुछ इसमें खास और नहीं करना है। बॉल पेन ले जाना है ये तो मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। चलो, तो ये सारी चीजें कुछ छोटे छोटे पॉइंट्स थे जो आपको समझने जरूरी थे बेटा। और OMR शीट की रही बात, नए पुराने OMR शीट की, तो नया कोई OMR शीट नहीं है, यही जो है जो हमारा OMR शीट है वो यही है। बाकी अगर एग्जाम में कुछ थोड़ा बहुत चेंज होता है, मान लो एग्जाम में ये बोल दिया कि यहाँ पे पापा का नाम नहीं लिखना, तो मत लिखो, इसमें कौन सी बात, बड़ी बात होगी। लेकिन एक तरह जब तुम प्रैक्टिस किए रहोगे, जब तुम्हें पता रहेगा कि कहाँ पे क्या क्या चीजें लिखनी है और क्या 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 चीजें इंपॉर्टेंट है, वो जब पता रहेगा तो फिर कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं भाई, फिर तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है कि नहीं। तो इसलिए आपको इसी OMR शीट से प्रैक्टिस करनी है, अच्छे से खूब जम के प्रैक्टिस करनी है, गोला वाला भरने की अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। प्रैक्टिस की बात याद आई तो फिर मॉडल पेपर तो है ही द्रोण स्कूल पे, मॉडल पेपर आप ले लेना। अभी होली का फिलहाल ऑफर चल रहा है तो अभी आपके लिए बहुत अच्छा ये रहेगा अगर आप ले लोगे तो, क्योंकि ये थर्टी परसेंट का ऑफ अभी चल रहा है। अगर आप ये वीडियो कभी और देख रहे हो तो भी, अगर आप लास्ट में कभी और वीडियो देख रहे हो, एग्जाम के नजदीक कभी आकर के वीडियो देख रहे हो तो भी आप ना कोई भी कोई सा भी अगर आपको कोर्स लेना चाहते हो तो उसमें अगर लाइव टेन कोड का यूज करोगे, L I V E ten code का यूज करोगे तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। लाइव टेन कोड का यूज करोगे तो टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, लेकिन अभी फिलहाल थर्टी परसेंट का डिस्काउंट है। So make sure you enroll in the relative courses, जो भी आपको ठीक लगे। फौजी बैच है हमारा sainik school के लिए और ये हमारा अर्जुन है नवोदय विद्यालय के लिए।
तो उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो की डिटेल समझ में आई होगी, अच्छे से सारी चीजें समझ में आई होंगी, और ये भी उम्मीद करता हूं कि आप लोग प्रैक्टिस खूब करोगे। ओ अच्छा, OMR शीट की प्रैक्टिस करनी है ना, तो द्रोण स्कूल के ऐप में मैंने OMR शीट डाल रखी है, तो फ्री फ्री सेक्शन में मैंने डाल रखा है, आप जाना देखना, OMR शीट को डाउनलोड करना और इसको प्रिंट करवा लेना। कोई जरूरी नहीं है कि ऐसे लाल पीला ही प्रिंट करवाओ, <laughs> ब्लैक एंड व्हाइट में प्रिंट करवा लेना, प्रैक्टिस सिर्फ करना है ना, तो ब्लैक एंड व्हाइट में इसको प्रिंट करवा लेना दोनों तरफ, और ऐसे ही सादे पे, पेज पे प्रिंट करवा के, खुद ही घर पे प्रिंट करवा के प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। इसमें कोई जरूरी नहीं यार कि तुम बहुत मोटे पेज पे ऐसे बढ़िया से प्रिंट, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई मतलब नहीं है। सादे पेज पे आपको प्रैक्टिस करना है तो ऐसे सिंपल दुकान पे जाना, प्रिंट करवा के इसको प्रैक्टिस कर लेना, चार पांच रुपए लगेंगे आपको, एक OMR शीट प्रिंट हो जाएगा, ऐसे दस बारह ठो करवा लेना, हो जाएगा काम, ठीक है। चलो उम्मीद करता हूँ कि सारी चीजें बेटा समझ में आई होंगी। मिलते हैं आपसे इसी तरह के कुछ डिटेल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, धन्यवाद।